आज ही doubtnet आप डाउनलोड करें doubtnet पर होगा अब आपके सभी maths, chemistry, physics और biology doubts का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ तो इस question में हम से यह पूछा गया है कि pigment के basis plastids को हम लोग कैसे classify कर सकते हैं तो plastids excel organal है जो की plant में present होगा ठीक है तो plastids के classification यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं ठीक है तो plastids तीन category में divided है pigment के basis पे पहला क्या है इसमें जो आता है वो आता है chloroplast ठीक है फिर आता है leucoplast ठीक है अब यहाँ पर जो chloroplast है उसमें pigment जो present होगा उसे हम लोग बोलेंगे chlorophyll chloroplast में बहुत सारे pigment present होते हैं जैसे कि keratinoid और xanthophyll यह सब chloroplast में present होगा यह plant को green color के अलावा जितने भी color plant में अगर आपको देखने को मिलते है fruits वगेरा में तो वो chromoplast की वज़े से होते है leucoplast जो है वो colorless है ठीक है leucoplast भी हमारा जो है वो तीन काटेगरी में divided है ठीक है पहला amyloplast या इसके बाद जो है वो ilioplast यह क्या करता है कि यह storage का काम करता है ठीक है और तीसरा है olio plast तो अब आपको समथ में आ रहा होगा options देखके कि इसमें से सही क्या है pigment के basis पे plastics इसको तीन काटेगरी में डिवाइड किया गया है ठीक है जो है option no.3 हमारा chloroplast, chromoplast and leucoplast तो जो option यहां पे सही है वो है option no.3 Classics to 12 से लेके NEED IIT जेही means और advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा students का भर होसा आज जी डाउनलोट करें डाउटने टाप यह WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8444 सुपर